बोलो शिव शंकर भगवान की जय, माता पार्वती की जय। संतान सप्तमी व्रत कथा। संतान सप्तमी व्रत भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को मनाई जाती है। आमतौर पर यह त्यौहार राधा अष्टमी से एक दिन पहले किया जाता है। सप्तमी तिथि को संतान सप्तमी और अनंत सप्तमी के नाम से जाना जाता है। भविष्य पुराण में बताया गया है कि सप्तमी तिथि भगवान सूर्य को समर्पित है। सप्तमी तिथि के दिन भगवान सूर्य की पूजा अर्चना करने से आरोग्य और संतान सुख की प्राप्ति होती है। अगर आप भी संतान की सुख की कामना के लिए संतान सप्तमी व्रत रखती हैं तो आपको बता दें कि यह व्रत 10 सितंबर को रखा जा रहा है। इस व्रत में पूरे दिन व्रत रखते हैं और शाम के समय व्रत कथा पढ़ते हैं। और विवाहित महिलाएँ सूर्योदय से पहले उठकर स्नान आदि करके भगवान शिव और माता पार्वती का कुमकुम अक्षत से पूजन करती हैं। संतान सप्तमी की पूजा विधि इस प्रकार है। देसी घी का दीपक जलाएँ, फूल, चावल, पान, सुपारी आदि अर्पित करें। भगवान शिव और माता पार्वती को वस्त्र अर्पित करें। भोग प्रसाद के लिए पूरी और खीर चढ़ाएँ। व्रती संतान सप्तमी व्रत कथा का पाठ करें, कहानी कहें, फिर आरती करके पूजा को पूर्ण करें। संतान सप्तमी व्रत कथा इस प्रकार है। पौराणिक कथा के अनुसार यह कथा श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर को सुनाई थी। उन्होंने बताया कि एक बार मथुरा में लोमश ऋषि आए थे। देवकी और वासुदेव ने उनकी सेवा की। उनकी सेवा से ऋषि लोमेश बहुत प्रसन्न हुए। उन्होंने देवकी और वसुदेव के दुख का कारण पूछा। उन्होंने अपने मरे हुए पुत्रों को अपना दुख का कारण बताया। इस पर लोमेश ऋषि ने उन्हें कंस द्वारा मारे गए पुत्रों के शोक से उबरने के लिए एक अच्छा उपाय बताया। उन्होंने कहा कि देवकी को संतान सप्तमी का व्रत करना चाहिए। इसके लिए माता ने इस व्रत को रखा और लोमश ऋषि के बताए विधान के अनुसार माता ने इस व्रत के नियम का पालन किया। इससे मेरा जन्म हुआ और मैंने कंस के अत्याचार से धरती को मुक्ति दिलाई। उन्होंने यह कथा भी बताई है। पुरानी कथा के अनुसार प्राचीन काल में नहुष अयोध्यापुरी का प्रतापी राजा था। उसकी पत्नी का नाम चंद्रमुखी था। उसके राज्य में ही विष्णुदत्त नामक एक ब्राह्मण रहता था, जिसकी पत्नी का नाम रूपवती था। रानी चंद्रमुखी और रूपवती में आपस में घनिष्ठ प्रेम था। एक दिन वे दोनों सरयू में स्नान करने गई, जहाँ अन्य स्त्रियाँ भी स्नान कर रही थी। उन स्त्रियों ने वहीं पार्वती शिव की प्रतिमा बनाकर विधि पूर्वक उनका पूजन किया। तब रानी चंद्रमुखी और रूपवती द्वारा उन स्त्रियों से पूजन का नाम तथा विधि के बारे में पूछने पर एक स्त्री ने बताया कि यह संतान देने वाला व्रत है। इस व्रत की सारी विधि सुनकर रानी चंद्रमुखी और रूपवती ने भी इस व्रत को जीवन पर्यंत करने का संकल्प लिया और शिवजी के नाम का डोरा बांध लिया। लेकिन घर पहुंचने पर वे अपने संकल्प को भूल गई, जिसके कारण मृत्यु के पश्चात रानी बानरी और ब्राह्मणी मुर्गी की योनि में पैदा हुई। कालांतर में दोनों पशु योनि छोड़कर पुनः मनुष्य योनि में आई। चंद्रमुखी मथुरा के राजा पृथ्वीनाथ की रानी बनी। इस जन्म में ईश्वरी के नाम से जानी गई और रूपवती ने एक फिर ब्राह्मण के घर जन्म लिया। इस जन्म में भूषणा नाम से ब्रह्माणी जानी गई। राजपुरोहित अग्निमुखी के साथ भूषणा का विवाह हुआ। उन दोनों में इस जन्म में भी बड़ा प्रेम हो गया। पूर्व जन्म में व्रत भूलने के कारण इस जन्म में भी रानी ईश्वरी की कोई संतान नहीं हुई, जबकि व्रत को भूषणा ने अब भी याद रखा था, जिसके कारण उसने सुंदर और स्वस्थ आठ पुत्रों को जन्म दिया। संतान नहीं होने से दुखी रानी ईश्वरी से एक दिन भूषणा उससे मिलने गई। इस पर रानी के मन में भूषणा को लेकर ईर्ष्या पैदा हो गई और उसने उसके बच्चों को मारने का प्रयास किया, परंतु वह बालकों का बाल भी बांका न कर सकी। रानी ईश्वरी ने भूषणा को बुलाकर सारी बात बताई और फिर क्षमा याचना करके उससे पूछा, आखिर तुम्हारे बच्चे मरे क्यों नहीं? भूषणा ने उसे पिछले जन्म की बात याद दिलाई, साथ ही ये भी कहा कि उसी व्रत के प्रभाव से मेरे पुत्रों को आप चाहकर भी नहीं मार सकी। भूषणा के मुख से सारी बात जानने के बाद रानी ईश्वरी ने भी संतान सुख देने वाला यह व्रत विधि पूर्वक रखा। तब व्रत के प्रभाव से रानी गर्भवती हुई और एक सुंदर बालक को जन्म दिया। उसी समय से यह व्रत पुत्र प्राप्ति के साथ ही संतान की रक्षा के लिए प्रचलित है। बोलो शिव शंकर भगवान की जय, माँ पार्वती माता की जय। संतान सप्तमी के उद्यापन की विधि इस प्रकार है। मान्यता अनुसार अगर इसी साल संतान का विवाह संस्कार संपन्न हुआ हो तो वह इस सप्तमी को उद्यापन करे। उद्यापन में मीठे बाजरे की तेरह मीठी पूड़ी, एक रुपये का सिक्का, साड़ी, ब्लाउज रखकर पूजा में चढ़ाएं। फिर इसे घर की बुजुर्ग महिला या सास ननंद को में से किसी को दे दें और आशीर्वाद ले लें। बोलो विष्णु भगवान की जय, शिव शंकर भगवान की जय। इस कहानी के साथ विनायक जी की कहानी अवश्य पढ़ें। हाथ जोड़ विनती करूं, सुनियो चित लगाए, दास आग्यो शरण में, रखियो हमारी लाज। सिंह चढ़े भवानी मिले, गरुड़ चढ़े भगवान, बैल चढ़े बाबा मिले, पूर्ण होवे काम।